नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि P Name Wale Log एवं B Naam Wale Log यदि किसी भी प्रकार के बंधन में आते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला संबंध कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, क्योंकि यह वीडियो P Name Wale Log एवं B नाम वाले लोगों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में ASTRO MANDIR को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे अपना नाम कमेंट कर दें एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, P Name Wale Log एवं B Naam Wale Log यदि किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं तो इन दोनों के बीच में अनुकूलता बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि इस नाम के दोनों लोग अपने आपसी जीवन में एक दूसरे के भावनाओं का सम्मान बहुत ज़्यादा करते हैं। हमेशा अपने आपसी जीवन में एक दूसरे के दृष्टिकोण का सम्मान अवश्य करते हैं एवं इस कारण से इन दोनों के बीच में अनुकूलता का स्तर बहुत ज़्यादा मजबूत होता है। मित्रों, आपको बता दें कि P Name Wale Log बहुत ज़्यादा व्यवहारिक होते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के लोग बहुत ज़्यादा बुद्धिमान, बहुत ज़्यादा चालाक होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में सपने देखना एवं उस सपने को पूरा करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन यदि B नाम वालों की बात करें तो B Name Wale Log बहुत ज़्यादा शांत एवं गंभीर होते हैं। मित्रों, B Name Wale Log अपने जीवन में किसी भी काम को करने में ज़्यादा समय लेना पसंद नहीं करते हैं। इसके अलावा इस नाम के लोग बहुत ज़्यादा गंभीर होते हैं, अपने जीवन में हमेशा स्थिर होना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं एवं इसके अलावा B Name Wale Log बहुत ज़्यादा रचनात्मक होते हैं। मित्रों, P Name Wale Log एवं B Name Wale Log इन दोनों के बारे में सारी बातें जानने के बाद यदि इनके दाम्पत्य जीवन या इनके प्रेम जीवन की बात करें तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा।
तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में ASTRO MANDIR को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।